फ्रेंड्स, मेरे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए बहुत ही बढ़िया और बहुत ही टेस्टी सोयाबीन की nutri. तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं हम अपनी सोयाबीन की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी। ये मैं इसने सोयाबीन ले लिया, डेढ़ सौ ग्राम के मेरे करीब मेरी सोयाबीन है और मैंने इसे थोड़ा सा फ़ूड कलर डालकर भिगो दिया और ये मैंने प्याज लिया काफ़ी सारी और टमाटर ले लिए हैं और फिर मैंने इनका पेस्ट बना लिया है प्याज का और टमाटर का। मैंने 200 ग्राम प्याज ली थी और 300 ग्राम टमाटर और 150 ग्राम मेरी सोयाबीन है। अब हम सबसे पहले एक चम्मच रिफाइंड डाल देंगे और उसे, उसमें हम प्याज को अच्छे से फ्राई करेंगे ताकि हमारी प्याज का कच्चापन दूर हो जाए। बस हमें दो से तीन मिनट के लिए प्याज को भूनना है। फिर डालिए इसमें टेस्ट के अनुसार नमक। नमक मैंने थोड़ा सोयाबीन में भी डाला हुआ है ताकि सोयाबीन हमारी फीकी ना लगे। और धनिया डाला है एक चम्मच, थोड़ी सी हल्दी डाली है आधा चम्मच से भी कम और आधा चम्मच से ज़्यादा डाली है मैंने इसमें लाल मिर्च। और अब हम इसे ग्रेवी को अच्छे से भून लेंगे जब तक कि ये ग्रेवी अपना तेल छोड़ना शुरू ना कर दे। इसे बहुत ही अच्छे से भूनना है हमें। और देखिए ये मेरी ग्रेवी ने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है और मेरी ग्रेवी भुन के तैयार है। और अब मैं इसमें ये जो मैंने टमाटर का पेस्ट बनाया था वो भी इसमें डाल दूँगी। ये बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी लगती है, आप इसे एक बार बनाकर ट्राई ज़रूर करिएगा और इस वीडियो को अंत तक के ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये बिल्कुल ही सिंपल और आसान रेसिपी है जो आप इसे फटाफट घर पर ही बना सकते हैं। ज़्यादा ताम झाम की भी ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल ही सिंपल रेसिपी है। और देखिए ये मेरे ग्रेवी अब तैयार है और अब मैं इसमें मैंने सोयाबीन का पानी हाथों से निचोड़ लिया है। ज़्यादा नहीं निचोड़ना है, बहुत ही बस हल्का हल्के से निचोड़ लेना है और फिर इसमें मैंने डाल दी है। ये देखिए, और इसे अच्छे से चला दीजिए ताकि हमारी ग्रेवी और सोयाबीन अच्छे से मिक्स हो जाए। और इसमें डालिए आधा कप के करीब पानी। अगर आपको ग्रेवी ज़्यादा पतली रखनी है तो आप इसमें थोड़ा ज़्यादा पानी भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं, मुझे ग्रेवी ज़्यादा पतली नहीं रखनी है तो मैंने इसमें आधा कप ही पानी डाला है। और अब आप इसे प्रेशर दीजिए ताकि हमारी सोयाबीन बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। ये देखिए मेरी सोयाबीन बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। मैंने सिर्फ इसे दो ही मिनट पकाए हैं और अब मैं इसमें एक चम्मच सोया सॉस डालती हूँ। सोया सॉस से इसका टेस्ट दोगुना बढ़ जाता है और बहुत ही बढ़िया कलर आता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। और देखिए ये मैगी मसाला है, एक पाउच डाल दिया है मैंने इसमें और इसको अच्छे से चला दीजिए। एक पाउच मैगी मसाला काफ़ी है इतनी सोयाबीन में।
और अब मैं इसमें डालती हूँ टमाटर केचप। ये मैंने टमाटर केचप डाल दिया है इसमें। ये हमें एक बड़ा चम्मच के करीब डालना है। इसका जो खट्टा मीठा स्वाद है, जो हमारी सोयाबीन की nutri है, उसे बहुत ही बढ़िया और रिच बना देगा। और देखिए आप, देखने में इतनी बढ़िया लग रही है तो खाने में कितनी टेस्टी लगेगी। आप इसे नान या फिर रुमाली रोटी के साथ खाइए, ये बहुत ही अच्छी लगेगी और पराठे के साथ तो इसका जवाब ही नहीं है। और देखिए ये मेरी बन के तैयार है। अब हम इसे थोड़ी सी देर ही पकाना है, पाँच से सात मिनट के लिए पका लेना है। और देखिए मेरी सोयाबीन की nutri बन के तैयार है। अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो शेयर करिए, लाइक करिए।